हेलो दोस्तों, तो आज हम करने वाले हैं nuclear power plant के बारे में। डिमांड जब तक नहीं आती तो सप्लाई नहीं होती, तो ये हमें पता है। Need is the mother of invention. अब थर्मल पावर प्लांट बहुत अच्छे हैं, हाइड्रो पावर प्लांट बहुत अच्छे, अच्छे हैं, लेकिन हाइड्रो की यही दिक्कत है कि हमारे पास इतना पानी होना चाहिए। और हमारे पास थर्मल की प्रॉब्लम क्या है? थर्मल की प्रॉब्लम ये है कि हमारे पास इसमें कोल, जो कोयला लग रहा है वो बहुत सारा चाहिए हमें। वो लगातार हम जितना माइनिंग करते जा रहे हैं वो खत्म होता जा रहा है। अब अगर वो खत्म हो जाएगा तो हम करेंगे क्या? तो हमें एक अल्टरनेट की जरूरत है, तो हमारे पास nuclear power plant की जरूरत है। अब nuclear power plant, क्योंकि भाई साहब डिमांड इतनी ज्यादा बढ़ रही है, जिसके पास फैन नहीं होता था किसी टाइम, आज एसी है उनके घरों में, ठीक, घरों में एक नहीं दो दो तीन तीन एसी है लोगों के, तो इतना ज्यादा एसी, मॉल इतने एसी, इतनी ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम हो रही है, तो भाई बनानी तो पड़ेगी। अब इन्होंने रेडियो एक्टिव पदार्थ लिए। रेडियो एक्टिव पदार्थ वो होते हैं जिन जिनमें से अलग-अलग रेडियो एक्टिव पार्टिकल्स निकलते हैं। तो हमारे पास देखिए यूरेनियम, थोरियम, ये ऐसे प्रोडक्ट हैं जिसमें क्या है कि हमारे पास रिएक्शन अलग-अलग होकर बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा एनर्जी निकलती है। केमिकल रिएक्शन के कारण एनर्जी बहुत ज़्यादा निकलती है। इतनी ज़्यादा एनर्जी उसको अगर यूज़ किया जा सके, उसको अगर यूज़ किया जा सके तो भाई मज़े ही मज़े है। तो इसलिए nuclear power plant को समझना जरूरी है। सब सबसे पहले ये समझना कि चेन रिएक्शन क्या होती है। चेन रिएक्शन क्या होती है हमारे पास, या आप इसको बोलते थे न्यूक्लियर, न्यूक्लियर फिजन क्या होता है। फिजन, न्यूक्लियर फिजन पता है तो आप इसको कर सकते हैं। न्यूक्लियर फिजन का मतलब है जब हमारे पास एक मान लीजिए कि यूरेनियम का एटम है, अब अगर यूरेनियम के एटम के ऊपर हम अटैक करें, वैसे पड़ा है यूरेनियम बहुत अच्छा है, कभी कुछ नहीं कहता किसी को, ठीक है। जैसे अगर कोई जानवर खड़ा है ना, आप उसके पंगे खड़ा है तो ठीक है, अगर आप उससे पंगे लो तो भाई पंगे एनर्जी उसकी फिर संभलती भी नहीं हमसे, ठीक है। कोई जानवर खड़ा हो गली में, पंगे मत लिया करो। अब यूरेनियम पड़ा था धरती के अंदर, पांच किलोमीटर नीचे दबाया, इंसान को पंगा पड़ता है, हमने ये निकाल लिया, इसको छेड़खानी कर दी, हल्का सा पत्थर मार दिया, क्या मार दिया हमने, एक न्यूट्रियन न्यूट्रॉन इसके ऊपर अटैक कर दिया, यहां पंगा ले लिया। इससे क्या हो गया कि एटम्स बहुत सारे हैं हमारे पास, यूरेनियम यूरेनियम एटम थो, थोड़े बहुत तो नहीं होते, एक एटम है हमारे पास, इतना सा अगर पार्टिकल है उसमें कितने सारे एटम्स होते हैं, तो एटम्स बहुत सारे हैं, छोटा सा पार्टिकल है हमारे पास, एटम्स उसमें बहुत सारे हैं। तो इतने सारे एटम्स हैं, हमने सिर्फ एक एटम के ऊपर भी स्ट्राइक कर दिया, पंगा ले लिया, बस ये समझ लो कि पंगा ही ले लिया। पंगा ये ले लिया कि इसमें से हमने तीन आगे तीन न्यूट्रॉन और ज्यादा निकलेंगे, यहां से जब ये निकलेंगे तो अटैक करेंगे इसके साथ, इसके साथ, इसके साथ। अब इनमें से तीन और निकलेंगे, एक दो तीन।
एक, दो, तीन। ये कुछ इस तरह से है जैसे जनसंख्या बढ़ती है ना, हमारे इंसान जनसंख्या बढ़ा रहे हैं ना, वो वाला काम है, ठीक है। एक एक बंदे की शादी हुई, उसने दस को जन्म दे दिया, दस ने, दस लोगों ने, दस बच्चे हुए, उनकी शादी हुई तो दस ने आगे पांच पांच को भी जन्म दिया, तो देखो जनसंख्या कहाँ जाएगी। और ये ब्लास्ट, न्यूक्लियर जैसा ब्लास्ट हमारे देश में होने वाला है जनसंख्या का। इसी तरह से ब्लास्ट फैलते हैं लोग इससे। अब अब होगा क्या, अब इससे ये होगा कि भाई ये इलेक्ट्रॉन, ये जो न्यूट्रॉन आगे एटम्स को अटैक करेगा और हमारे पास ये रिएक्शन खतरनाक बन जाएगी, ये रिएक्शन खतरनाक बन जाएगी, क्योंकि अब न्यूट्रॉन यहां से निकलेंगे, इससे भी तीन, इससे भी तीन, इससे भी तीन, आगे सबको छेड़ छेड़ते हुए जाएंगे। हमने सिर्फ एक ही पंगा लिया था छोटा सा, उसके कारण हम हमारे पास इस तरह से एनर्जी फैलती जाएगी और ये न्यूमरस एनर्जी और खतरनाक एनर्जी, और ये ब्लास्ट तक कर सकती है, ब्लास्ट कर सकती है। और हम इसमें से करेंगे, कुछ लोग कहते हैं ना हमारे देश में बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, क्या कर सकते हैं, कर ये सकते हैं कि भाई जनसंख्या कम करने के लिए कंट्रोल करो, है ना। तो हमारे पास अगर यहाँ इसको कंट्रोल कर लिया जाए, इसको कंट्रोल कर लिया जाए, सिर्फ एक ही न्यूट्रॉन आगे निकले, इसको अगर रोक लिया जाए तो भाई ये इसके साथ अटैक करेगा, कोई बात नहीं। आगे फिर हम अगर इसको रोक दें, इसको रोक दें तो आगे एक ही निकलेगा, तो आगे एक, आगे एक, इस तरह से हम इस रिएक्शन को कंट्रोल कर लेंगे। इस रिएक्शन को क्या करेंगे, कंट्रोल कर लेंगे। हर किसी में से दो भी रोका जाए, दो को रोका जाए, एक को ही आगे जाना दिया जाए, तो भाई साहब वही रिएक्शन जो हमारे कंट्रोल में आ जाएगी और वो उस रिएक्शन को हम अच्छे काम में लगा सकते हैं। बात समझते हो? अब मेरी बात समझ लेना, मैं इसके इसको समझा समझाते ये भी मैसेज दे रहा हूँ कि बच्चे मत जन्म देना ज़्यादा को। एक तो छोटे छोटों की शादी कर देते हैं और बाद में उनको ये नहीं पता पांच बच्चे हैं, किसी के छः बच्चे हैं, किसी के तीन बच्चे हैं, ठीक है। दो हो तो दो ही बच्चे हो मैक्सिमम, अगर एक रख सकते हो तो बहुत अच्छा है, एक रखोगे तो कंट्रोल में रहेगा सारा कुछ, ठीक है। बात समझ आई? तो हमारे पास न्यूक्लियर फिजन इस तरह से होता है। अब ये न्यूमरस एनर्जी जो निकल रही है ना, इसका अगर फायदा उठाया जाए, फायदा क्या उठाया जाए, इसके अराउंड हम पानी डाल दें, इसके अराउंड मान लीजिए ये रिएक्शन जिसके अंदर हो रहा है, रिएक्टर के अंदर हो रहा है, और इसके साइडों में हम मान लीजिए पानी डाल दें, पानी डाल दें, और ये हैवी वाटर जो है ये स्पेशल होता है, ये ऐसा वाटर नहीं पानी जो हमारे पास है वो वाला नहीं, हम प्रेशराइज्ड, प्रेशराइज्ड यहाँ पे हैवी वाटर डाल दें मान लो, और इसकी एनर्जी से इस पानी को गर्म कर लें, इसकी एनर्जी से इस पानी को गर्म कर लें। गर्म करके ये क्या है कि हमारे पास इतना गर्म हो सकता है तो दिक्कत नहीं आएगी इसमें, ठीक है। तो ये बॉयल नहीं हो रहा हमारे पास। तो हमारे पास क्या है कि इसको गर्म करने पे, पानी को गर्म करने पे हम इस पानी का यूज करेंगे। कहाँ पे यूज करेंगे? हम इस पानी को लेके जाएंगे, इस पानी को लेके जाएंगे आगे, और ये पानी हमारे पास आगे जाएगा, मान लो पाइप, पाइप्स में जाता है और इसी पाइप में से ऐसे घूमता है, इस तरह से घूमता है, ठीक है, इस तरह से घूमेगा और घूम के वापस फिर यहाँ हम डाल सकते हैं इसको। और ये पानी जो इसके अंदर था, इसके अंदर पानी था, वो पानी जाएगा, ओके, गर्म पानी है, और हम एक सिंपल पानी रख लेते हैं यहाँ पे, यहाँ पे एक सिंपल पानी रख लेते हैं बाहर, नॉर्मल वाटर रख लेते हैं, जो क्या कर सकता है, जो बॉयल हो सकता है। यहाँ पे बाहर जो है वो नॉर्मल वाटर है, नॉर्मल वाटर है, वो क्या कर सकता है, बॉयल हो सकता है। और यहाँ से जब ये बॉयल होगा तो यहाँ से हम क्या करेंगे, इसकी स्टीम बनाकर, स्टीम बॉयल बनाकर, बॉयल करके स्टील बनाकर, ठीक है, स्टीम बनाकर, और स्टीम इसको स्ट्राइक करेंगे हम कहाँ पे, टरबाइन के ऊपर। हम करेंगे इसको टरबाइन के ऊपर स्ट्राइक कराएंगे। ये जो टरबाइन है वो क्या करेगी, घूमने लग जाएगी भाई, और वही जो टरबाइन है घूमने लग जाएगी। उसके साथ हम क्या लगा देंगे, ऑल्टरनेटर लगा देंगे, ऑल्टरनेटर। और ये ऑल्टरनेटर मतलब जनरेटर, बिजली बनाने के लिए। तो बिजली बनेगी और बिजली बनने के बाद हमें और क्या चाहिए, यहाँ से स्टीम जो निकलेगी, इस स्टीम को हम दोबारा फिर कंडेंसर में डाल देंगे, ठीक है, और कंडेंसर से वाटर बन जाएगा, अगेन ये वाटर यहाँ पे आ जाएगा। बात समझ रहे हो? तो दिमाग देखो, दिमाग देखो किस तरह से लगाया गया है। तो हमारे पास ये जो है आम जो पानी था वो पानी वापस से कंडेंस हो जाएगा, ये पानी कंडेंस हो जाएगा और पानी फिर से कंडेंस होने के बाद यहाँ आ जाएगा। तो इस तरह से आप समझ सकते हो एक nuclear power plant को। ये होता है nuclear power plant का सिंपल सा आइडिया। यहाँ पे जो हमारे पास रिएक्शन है बस इसी को कंट्रोल करना प्रॉब्लम वाली बात है। और ये इवन अगर मान लीजिए कहीं भूचाल आता है, अगर अर्थक्वेक आ गया, खतरनाक हो गया, तो भाई ये फट भी सकता है, प्रॉब्लम भी आ सकती है। ऐसा चल रहा है, न्यूज़ में भी देखना ऐसी बातें होती रहती हैं। तो अगर ऐसा कुछ हुआ तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम वाली बात है, बहुत बड़ी प्रॉब्लम वाली बात है। तो लेकिन अगर इंसान को करना है, इन पंगे तो लेने हैं, तो हमें कुछ हद तक तो कुछ ना कुछ रिस्क तो लेना ही पड़ता है। रिस्क तो हर जगह, हर जगह पे है, तो रिस्क है, लेकिन क्या करें, हमें चाहिए तो इसकी एनर्जी हमने यूज़ कर ली।
और इसका ये देखो आगे चलते हैं और फायदा देखो ना कि भाई साहब आपको ये नहीं है कि अलग से, अ, ट्रांसपोर्ट पे कॉस्ट लग रही है। कोयले की सबसे खतरनाक चीज ट्रांसपोर्ट पे खर्चा बहुत है और लगता ही बहुत ज्यादा, टनों में लगता है, एक एक घंटे में कितने कितने टन कोयला लग जाता है। और यहाँ पे, यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं होता, यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं होता। एक किलोग्राम, एक किलोग्राम सुन लेना, एक किलोग्राम अगर यूरेनियम अगर आप रख लोगे, सिर्फ एक किलो, वो ज्यादा तो नहीं है, एक किलोग्राम, एक किलोग्राम यूरेनियम क्या कर सकता है, चार सौ टन, चार सौ टन कोयले के बराबर है। जितना चार सौ टन कोयला काम करेगा उतना एक किलोग्राम यूरेनियम काम कर देगा। भाई साहब है खतरनाक चीज। मजा आया बात सुन के, मजा आया।
आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आए तो एक बार लाइक का बटन दबा दें यार, और कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आपको समझ आया या नहीं आया। और अगर आप SSC JE की तैयारी करना चाहते हैं तो यहाँ पे ऐप का लिंक दे रहा हूँ, ऐप जरूर डाउनलोड करें। Thank you so much, next video में फिर से मिलेंगे।